हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू नमीता किचन कॉर्णनर मैं नमीता और आज मैंने बनाया है ये बीट रूट की सुखी सबजी खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वाधिश्ट लगती है और बहुत ही आसानी से कम इंग्रिडियंट में बनकर तयार हो जाती है तो चलिए इसे हम ब इसे चाकु से भी छील सकते हैं उससे भी बहुत अच्छे से छील जाती है और आप बिट रूट का कलर देखिए मेरे हाथों में पूरी तरीके से लग गए हैं इसमें इतने ज्यादा कलर होते हैं कि हाथों को पूरा कलर ही कर देता है तो अभी हमने इसे छील लिया है और इ आसानी से पक जाते हैं तो यह दिखे इसी तरीके से हमें काट लेना है तो सभी को हम इसी तरीके से पहले काट लेते हैं तो यहां पर हमने सब को काट लिया है चोटे-चोटे टुकडों में तो चलिए अब हम इसे फ्राइ करते हैं पैन में हमने एक टेबल इस्पून तेल डा इसे हम आधा एक मिनट तक सौटे कर लेंगे और उसके बाद हम इसमें प्याज डालेंगे प्याज मैंने बड़े साइज का लिया है यह देखे इस तरीके से काट के लिया है और प्याज को हमें ट्रंसपारेंट पकाना होगा ब्राउन या फिर हलका पिंक ऐसे नहीं करना होग बस ट्रंसपारेंट हो जाएगा उसके बाद हम इसमें बीटरूट डालेंगे उसे पहले हम इसमें डाल देते हैं हरी मीर्च और कड़ी पता थोड़ा सा कड़ी पता डाल दिया हरी मीर्च आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं या पर मैंने तीन तीखी वाली हरी म कर ठाली है तो प्याज को हमने कुछ देर तक मिदियं फ्लेम पर पका लिया है यह देखिए हो गया है तो अब हम इसमें बीट रूट को डाल देते हैं हो मीडियं फ्लेम पर हम बनाय थे जरूएं और जरूरत हुई तो हम इसे लो फ्लेम भी कर देंगे लेकिन हाई पर नहीं पकाएंगे तो अभी हम इसे मिला लेने के बाद नमक डाल कर मिला देते हैं बीट रूट की ये सबजी जो हमने बनाई है ये रोटी के साथ तो बहुत ही जादा स्वाधिस्ट लगती है एक पर आप लोग इस तरीके की सब बीट रूट के पानी जो निकलती है उसके साथ अच्छे से कुक हो जाता है तो अभी ये जो है बीट रूट वो कुक नहीं हुई है काफी टाइट दीक रही है ये देखिए प्रेस करने के बाद तूट विल्कुल नहीं रही है ये तो हम इसे वापस से धग कर थोड़ी दे कर रहे हैं अब ये अच्छे से सॉफ्ट सॉफ्ट से दिख रही है आप इसे प्रेस करके देखेंगे तो ये बहुत ही आसानी से तूट जाएगी और इसके दाल जो है वो भी अच्छे से कुक हो गए है ये देखिए इस तरीके से प्रेस करने पर ये बहुत ही आसानी से धक कर medium flame पर या फिर low flame पर ही पकने देंगे एक मिनट के लिए पकाएंगे बहुत ज़्यादा देर अब इसे हम नहीं पकाएंगे क्योंकि अच्छे से कुक हो गया है पहले से ही तो ये एक मिनट हो गया है एक मिनट बाद हम इसे चला रहे हैं नारियल का कलर तो एकदम पूरी तरीके से चेंज हो गया है बीट रूट के कलर में वह भी आ गया है और नारियल आप इसमें जरूर से डाले नारियल डाले से बहुत ही ज़्यादा स्वाधिश्ट लगती है वैसे नहीं है नारियल तो आप बिना नारियल के भी बना सकते हैं अब हमारी ये बीट रूट की स साथ खा सकते हैं रोटी पराठा के साथ यह बहुत ही ज्यादा स्वाधिश्ट लगती है तो रेसेपी को लाइक से और कमेंट करें चैनल को भी सब्सक्राइब करें मैं मिलती हूँ आप से अपने नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबाई